हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे कुछ नॉर्मल वैल्यू के बारे में। जैसे कि कोई रिपोर्ट, रिपोर्ट हमें देखनी होती है, सीबीसी का हो गया, KFT का हो गया, LFT का हो गया, वो सारी रिपोर्ट कैसे देखते हैं, मुझे कब पता चलेगा। जब तक मुझे नॉर्मल वैल्यू नहीं आएगी तब तक रिपोर्ट देखना नहीं आएगा। अगर नॉर्मल वैल्यू आएगी तो रिपोर्ट हम देख सकते हैं आसानी से। तो सबसे पहले ज़रूरी क्या है हमें नॉर्मल वैल्यू जानना। अगर हम वार्ड में पोस्टेड हैं, वार्ड में काम कर रहे हैं, आईसीयू में काम कर रहे हैं, तो भी ये चीज़ जाननी ज़रूरी होती है, क्योंकि वहाँ पे अगर किसी पेशेंट की क्रिटिकल वैल्यू आती है और मुझे पता चलता है तो हम जल्दी से जल्द एक्शन ले पाएंगे कि पेशेंट का जो है कंडीशन सही नहीं है, तभी ये वैल्यू कम है या बढ़ी हुई है। तो ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो सबसे पहले जैसे कि आप लोग को दिख रहा होगा हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन जो है मेल में कितना देखने को मिलता है, thirteen point five to seventeen gram per decilitre. कहीं कहीं पे देखने को मिल जाता है twelve to sixteen gram per decilitre male में, और फीमेल में इलेवन टू फोर्टीन भी देखने को मिलता है, या eleven point five to sixteen gram per decilitre देखने को मिलता है, HB जिसको हम बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में HB, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा हीमेटोक्रिट, जिसको हम पैक सेल वॉल्यूम बोलते हैं, वही चीज़ हमारा हीमेटोक्रिट होता है। तो मेल में जो होता है कितना होगा, होगा अगर पॉइंट में बात करें तो point forty two point fifty one, और परसेंट में बात करें तो forty to fifty one percent. Same चीज़ें हो जाती हैं। पॉइंट लगाएंगे तो फोर जीरो हो जाएगा और पॉइंट नहीं लगाएंगे तो परसेंट में बोल देते हैं यही चीज़। और उसके बाद में फीमेल में जो है thirty percent to forty eight percent देखने को मिलता है हीमेटोक्रिट, जिसको एच सी टी बोलते हैं, लिखा रहता है कहीं कहीं पे। नेक्स्ट है आर बी सी का लेवल कितना होता है, वो होगा हमारा four point five to six million per M M cube, मतलब साढ़े चार से साढ़े छः जो है मिलियन हमारे बॉडी में आरबीसी देखने को मिल जाएंगे। एंड डब्ल्यूबीसी जो होता है वो चार हज़ार से ग्यारह हज़ार देखने को मिलता है। इसका काउंट जो होता है जब चार हज़ार से कम होता है, किस किस कंडीशन में, जैसे इम्यूनो कम्प्रोमाइज पेशेंट होते हैं, जैसे कि हो गया एच आई वी के पेशेंट, ठीक। और ये जो हमारा डब्ल्यू बी सी किस कंडीशन में इंक्रीज होता है तो सभी को, सभी को पता होगा कि इन्फेक्शियस कंडीशन में जो है ये चीज़ बढ़ी हुई मिलती है, डब्ल्यू बी सी जो है इंक्रीज रहती है अगर कोई इन्फेक्शन होता है बॉडी में हमारे तो। नेक्स्ट है हमारा प्लेटलेट काउंट कितना होता है, तो डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख होता है, लेकिन यहाँ पे भी दिया हुआ है बुक में जो डेढ़ लाख से चार लाख, तो जो नॉर्मल रेंज होता है यही होगा, डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख। और मतलब अलग-अलग लैब की जो वैल्यू होती है वो अलग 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 दी रहती है, तो उस पर हमें नहीं जाना है।
अगर हमें किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी मतलब हम कर रहे हैं, पेपर देना है, तो हमें एग्जैक्ट वैल्यू यही जाननी चाहिए कि डेढ़ लाख से चार लाख तक जो है प्लेटलेट का काउंट होता है। नेक्स्ट है हमारा रीनल फंक्शन टेस्ट, जिसको आर एफ टी बोलते हैं या किडनी फंक्शन टेस्ट KFT भी बोलते हैं। तो इसमें सोडियम का जो नॉर्मल लेवल होता है one thirty five to one forty five milli equivalent per litre होता है। Potassium three point five to five point five milli equivalent per litre होता है। Chloride ninety eight to hundred seven milli equivalent per litre, bicarbonate twenty four to twenty eight milli equivalent per litre होता है। और ब्लड यूरिया नाइट्रोजन जिसको बी यू एन बोलते हैं वो seven to twenty M G per D L देखने को मिलता है। Next liver function test L F T जिसको बोलेंगे शॉर्ट फॉर्म में, तो इसमें जो है एल्बुमिन, एल्बुमिन जो प्रोटीन होता है जो ऑन्कोटिक प्रेशर को मेंटेन करके रखता है हमारी बॉडी में, जो कि हमारे लीवर के द्वारा बनता है ये प्रोटीन, जो देखने को कितना मिलेगा normal three point five to five gram per D L, ठीक है। इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर एल्बुमिन हमारे बॉडी में कम हो जाता है तो हमारा जो ऑन्कोटिक प्रेशर है, ऑस्मोटिक प्रेशर जो है वो मेंटेन नहीं होगा, जिसकी वजह से जो फ्लूइड है हमारा वो एक्स्ट्रा सेलुलर शिफ्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से हमारा जो पेरिटोनियल कैविटी है वहाँ पर फ्लूइड का कलेक्शन हो जाता है, जिसको असाइटिस बोलते हैं, ठीक है। तो वो एक कॉम्प्लिकेटेड केस हो जाता है। जब असाइटिस होगा तो मतलब जो हमारा एब्डोमेन कैविटी है वहाँ पे फ्लूइड जब इकट्ठा हो जाएगा तो पेशेंट पे कई सारे कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलते हैं, जैसे कि रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो जाएगा पेशेंट को, बहुत सारी प्रॉब्लम होगी। तो इतना डीप में जाने की ज़रूरत नहीं, वैसे भी नॉर्मल वैल्यू पहले हमें पता होनी चाहिए। टोटल बिलीरुबिन जो है point three to one point two two M G per D L देखने को मिलता है। डायरेक्ट बिलीरुबिन जिसको कंजुगेटेड बिलीरुबिन बोलते हैं वो point one to point four M G per D L देखने को मिलता है। और इनडायरेक्ट बिलीरुबिन या जिसको हम अनकंजुगेटेड बिलीरुबिन बोलते हैं वो point two to point eight M G per D L होना चाहिए नॉर्मल। और ए एस टी, ठीक है, ए एस टी जो है ten to forty two unit per litre देखने को मिलती है। नेक्स्ट है हमारा ए एल टी, ये भी टेन टू फोर्टी इसका नॉर्मल रेंज देखने को मिल सकता है। मतलब एस टी और एल टी का जो रेंज होता है लगभग सेम ही होता है, थोड़ा सा डिफरेंस है यही, ठीक है। उसका टेन टू फोर्टी टू होता है, इसका टेन टू फोर्टी होता है बस।
नेक्स्ट हमारा जो है नॉर्मल TSH, ये point three five to five देखने को मिलता है मिली इंटरनेशनल यूनिट पर लीटर, ठीक है। तो TSH का जो नॉर्मल रेंज होता है वो point three five to five milli international per litre देखने को मिलता है। तो ये जो है हमारे नॉर्मल वैल्यू थे, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट वैल्यू है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से और वैसे भी दोनों तरीके से, मतलब क्लिनिकल बेस हमें ये चीज़ जानना चाहिए और एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए भी ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन तो फंसता ही है इस चीज़ से, ठीक है। और एक चीज़ तो भूल ही गए बताने के लिए, जैसे कि क्रिएटिनिन का जो नॉर्मल रेंज होता है वो point six to one point two M G per D L जो है देखने को मिलता है। वो हमारे LFT के अंदर ही आता है। LFT में हमारा क्या क्या आता है, सोडियम, पोटेशियम और क्रिएटिनिन, ये चीज़ हमें देखने को मिलता है जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है LFT में। और उसके बाद में ब्लड यूरिया नाइट्रोजन भी आता है। सो गाइज आई होप कि आप सबको ये वीडियो समझ में आया होगा। थोड़ा सा वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली हर अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। अगर मेरी वीडियो अच्छी नहीं लगती तो कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हो, और अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करिए और अपने फ्रेंडों में शेयर ज़रूर करिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।